श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, आज 17 अक्टूबर कार्तिक मास का पवित्र महीना चल रहा है और आज सोमवार की अष्टमी है और आज ही की रात्रि में आपको बहुत ही अचूक उपाय करना है, मात्र 11 चावल के दानों से और एक दीपक से। बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना, क्योंकि ये उपाय आपके जीवन में लक्ष्मी की वृद्धि करने वाला है, यानी कि धन की वृद्धि करने वाला है, इसीलिए इस उपाय को बिल्कुल ध्यान से समझना। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, आज शिव योग भी है और सिद्धि योग भी है और इसी शिव और सिद्धि योग के अंदर आपको ये उपाय करना है, यानी कि आप ये जो उपाय है आपको सूर्यास्त के बाद करना है। सूर्यास्त के बाद आप कभी भी कर सकते हैं, 9-10 बजे तक भी कर सकते हैं, जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं। देखिए, पूज्य गुरुदेव के अनुसार सोमवार की अष्टमी के दिन बिलव वृक्ष की जड़ में साक्षात माता लक्ष्मी का वास होता है और आपको ये उपाय बिलव वृक्ष की जड़ के वहां पर ही करना है, यानी कि बेल पत्र का जो पेड़ होता है वहीं पर उनकी जड़ में आपको ये उपाय करना है। आपको 11 चावल लेने हैं, कोई भी चावल का दाना खंडित नहीं होना चाहिए। साथ में लेंगे एक दीपक। अब देखो, दीपक आप माटी का भी दीपक ले सकते हैं या तो आप घर पर आटे का दीपक भी बना सकते हैं। आटे का दीपक बनाएंगे तो बिना नमक का आटा बनाएंगे और दीपक बनाएंगे। साथ में आप जो बाती लगाएंगे इसके अंदर वो लंबी बाती लगाएंगे। लंबी बाती क्यों लगाते हैं? क्योंकि हम देवी का पूजन कर रहे हैं और हमारे जीवन में हम चाहते हैं कि धन की वृद्धि हो, किसी भी चीज में वृद्धि करना हो, किसी भी चीज में उत्तीर्ण होना हो तो आपको लंबी बाती का उपयोग करना चाहिए। देवी की पूजा कर रहे हैं, लंबी बाती लगाएंगे, दीपक के अंदर आपको घी भरना है और दी-, और आपको दीपक के साथ ये जो चावल है ये आपको लेकर के जाना है बिलव वृक्ष की जड़ के वहां पर। अब आप क्या करेंगे, एक एक चावल का दाना ईदम अक्षतम ओम महालक्ष्मी नमः जाप करेंगे, फिर चावल का दाना नीचे जमीन पर डालेंगे, यानी कि बिलव वृक्ष के वहां पर पास में जमीन के अंदर आप डाल देंगे। फिर वापस से आप जाप करेंगे इस प्रकार से 11 बार जाप करके 11 अक्षत के दाने डाल करके और उसी के ऊपर आपको ये दीपक प्रज्वलित करना है। देखिए, महालक्ष्मी का वास घर में हो और इस पवित्र महीने में हम दीपावली के दिन, धनतेरस के दिन महालक्ष्मी को याद करेंगे और उसी में कार्तिक माह के इस पवित्र महीने में दुर्लभ सोमवार की अष्टमी आई है, तो, तो आज की रात्रि में आप ये उपाय जरूर करें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।